नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 8 हिंदी की वर्कशीट नंबर 6 यानी कि कार्यपत्रक संख्या 6 को। यह आपकी 10 August 2021 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस आसान सी वर्कशीट में हम अपनी पाठ्य पुस्तक वसंत के पाठ लाख की चूड़ियों का पहला भाग पढ़ने वाले हैं। लाख की चूड़ियां, इस पाठ में दो पात्र दिए गए, पहला लेखक है, दूसरा बदलू है। बदलू लाख की चूड़ियां बनाता है। तो बदलू के जीवन में क्या-क्या बदलाव आते हैं, क्या-क्या उतार चढ़ाव आते हैं, कैसे इन दोनों के आपसी संबंध है वो बदल जाते हैं, ये सब कुछ इस पाठ में हम पढ़ने और समझने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के इस पाठ की। सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था। किस गांव में? जो लेखक हैं वो गर्मियों की छुट्टियों में अपने मामा मामी नाना नानी के पास जाया करते थे और वहां पर उन्हें सबसे अच्छा जो व्यक्ति लगता था वो लगता था बदलू। क्यों लगता था? क्योंकि वह लेखक को सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बना करके दिया करते थे। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहां से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी रंग बिरंगी इस प्रकार की गोलियां हुआ करती थी जो किसी बच्चे का मन मोह ले। तो लेखक है उसे बड़ा चाव होता था गर्मियों की छुट्टियां होगी और वो अपने मामा के गांव जाएगा। और मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा कारण यह था कि वहां पर बदलू होते थे और बदलू उसे लाख की सुंदर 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 गोलियां बना करके देता था और इसीलिए वो एक्साइटमेंट उसमें रहती थी कि कब गर्मियों की छुट्टियां होगी, कब मामा के घर जाऊंगा और कब मुझे वो गोलियां मिलेगी। और बचपन में वो गोलियां उसे काफ़ी ज़्यादा आकर्षक लगती थी, उसका मन मोह लेती थी। वैसे तो मामा के गांव का होने के कारण बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था लेखक को, लेकिन लेखक बदलू मामा न कह करके बदलू काका कहा करता था। क्यों? क्योंकि बाकी बच्चे भी उन्हें बदलू काका कह, कहा करते थे। ये बच्चों के साथ होता भी है, जो आसपास के बच्चे जैसे बोलते हैं, बड़े वैसे बोलते हैं, तो वैसा ही छोटा बच्चा है उनको फॉलो करता है, उनकी तरह ही बोलना शुरू कर देता है। तो यहाँ पर लेखक भी जब उसने देखा कि बाकी बच्चे बदलू काका कहते हैं तो उन्होंने भी बदलू मामा की बजाय बदलू काका कहना शुरू कर दिया। यहाँ पर बदलू की बात की जाए तो बदलू का घर उनके मामा के घर से थोड़ी दूरी पर था और बदलू के मकान के सामने एक बड़ा सा सहन था। बड़ा सा सहन मतलब घेरा या खाली प्लॉट कह लीजिए, वो था जिसमें एक पुराना नीम का बड़ा पेड़ लगा हुआ था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी थी, वो दहकती रहती थी, यानी कि उसमें आग जलती रहती थी जिसमें वो लाख पिघलाया करता था। और सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती थी, यानी जब लाख मुलायम हो जाता था तो उसे सलाख के समान पतला करके, यानी कि बिल्कुल पतला, सलाई के समान, धातु की छड़ी के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता था। और पास में चार छः अलग अलग आकार की बेलना मुंगेरिया, मुंगेरिया होती है गोल मुट्ठीदार जो लकड़ी होती थी वो रखी होती थी, उसके ऊपर उस लाख को चढ़ा देता था। वो जो लकड़ियाँ होती थी वो कुछ पतली होती थी, कुछ पीछे से मोटी होती थी, उसके ऊपर वो लाख को चढ़ा करके उसे चूड़ी का आकार देता था। चूड़ी का आकार देने के साथ साथ वो उन्हें गोल और चिकना बनाता था और फिर एक एक करके पूरे हाथ की चूड़ियाँ बनने के पश्चात उन्हें वो रंग करता था, उनको रंग देता था। इस तरीके से पूरी प्रक्रिया होती थी उसकी लाख की चूड़ियाँ बनाने की, जिसको बदलू के पास जाने के बाद लेखक भी देखा करता था कि कैसे लाख की चूड़ियाँ बनती हैं।
तो ये था हमारा पहला भाग। इस पाठ को हम कुछ आने वाली जो चार पांच वर्कशीट है उनमें जारी रखेंगे और पूरे पाठ को हम समझेंगे। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कुछ नए शब्दों की जो कठिन शब्द आए हैं। चाव शब्द आया, चाव का अर्थ होता है चा, रुचि या तीव्र इच्छा। चाव का मतलब जैसे एक्साइटमेंट हम इंग्लिश में बोलते हैं, तो एक्साइटमेंट वही चाव होता है। सलाह का अर्थ होता है सलाई या धातु की पतली छड़। मुंगेरी मतलब गोल मुठियादार लकड़ी जो ठोकने पीटने के काम आती है, उसे मुंगेरी कहा जाता है। अब हम प्रश्नोत्तर की बात करेंगे। पहला जो हमारा प्रश्न दिया गया, पहला प्रश्न है, गांव में बदलू ही लेखक को सबसे अच्छा, गांव में बदलू ही लेखक को सबसे अच्छा आदमी क्यों लगता था? तो चार विकल्प दिए गए। पहला है वह लेखक को मीठी मीठी गोलियां देता था। दूसरा है वह लेखक के साथ नए नए खेल खेलता था। तीसरा वह लेखक को सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बनाकर देता था। चौथा विकल्प है वह लाख लेखक से लाख की चूड़ियां बनवाता था। तो इसमें सही विकल्प रहेगा हमारा ग, वह लेखक को सुंदर सुंदर लाख की चूड़ियां बना, लाख की गोलियां बनाकर देता था। ठीक, तो ग हमारा पहला सही विकल्प रहेगा जो तीसरा विकल्प है। उसके बाद दूसरा जो हमारा प्रश्न दिया गया, गांव के सब बच्चे बदलू को क्या कहकर पुकारते थे? पहला बदलू मामा, दूसरा बदलू चाचा, तीसरा बदलू काका, चौथा बदलू दादा। तो इसमें भी ग हमारा विकल्प सही रहेगा, बदलू काका। गांव के सभी बच्चे हैं वो बदलू को बदलू काका कहकर बुलाते थे। बदलू का काम क्या था? पहला लाख की गोलियां बनाना, दूसरा लाख के खिलौने बनाना, तीसरा लाख के बर्तन बनाना और चौथा लाख की चूड़ियां बनाना। तो घ हमारा सही रहेगा, लाख की चूड़ियां बनाना। तो तीन प्रश्न हो गए, पहले का आपका ग रहेगा सही, दूसरा उसका भी ग सही रहेगा और तीसरा है उसका घ सही रहेगा, लाख की चूड़ियां बनाना बदलू का काम था। अब चौथा और पांचवा प्रश्न दिया गया, उनको भी हमें हल करना है। चौथा हमारा प्रश्न दिया गया, चौथा प्रश्न है लाख की चूड़ियां कैसे बनाई जाती है? तो सबसे पहले लाख को गर्म भट्टी में पिघलाया जाता है, ओके। फिर उस गर्म लाख को किसी धातु या गोल लकड़ी पर चढ़ाकर चूड़ियों की आकृति दी जाती है और बाद में उसको सुंदर बनाने के लिए नग इत्यादि लगाए जाते हैं। तो इस तरीके से बनती है लाख की चूड़ियाँ, ठीक। तो ये सब कुछ आपको लिखना है। उसके बाद पांचवा प्रश्न एक गतिविधि है कि अपने घर या आसपास लाख का कौन सा कौन कौन सा सामान आपने देखा है, ये आपको बताना है। इस प्रश्न के उत्तर के लिए आप अपने मित्रों या भाई बहन की सहायता ले सकते हैं और ये बताना कि वो सामान जो लाख का देखा था वो आपको अच्छा लगा या नहीं लगा, ठीक। तो मैंने, यानी कि आप यहाँ पे लिखोगे, मैंने लाख से बनी चूड़ियों के अलावा गले का हार, झुमके, सजावटी सामान, पेन, मूर्तियाँ इत्यादि देखी है और मुझे सभी सामान बहुत अच्छे लगे हैं, ठीक। तो ये सब कुछ आपको लिखना है पांचवें प्रश्न में। उसके बाद छठा जो प्रश्न दिया गया है वो भी आपकी एक गतिविधि रहेगी। आपकी माँ या घर की कोई अन्य महिलाएं कैसे चूड़ियाँ पहनती है, किस प्रकार की चूड़ियाँ पहनती है। यदि वे लाख से अलग धातु जैसे कांच या प्लास्टिक की चूड़ियाँ पहनती है तो उनसे पूछिए कि लाख की चूड़ियाँ कैसी होती है और वे इसे क्यों नहीं पहनती है, ओके। और हमें क्या करना है, उनके लाख की चूड़ियाँ न पहनने के कारण लिखने हैं कि वो पहनती नहीं है तो उसके कारण बताने, क्लियर।
तो मेरे घर या आसपास की औरतें वो कांच की बनी चूड़ियाँ ज़्यादातर पहनती हैं, लाख की बनी चूड़ियाँ किसी विशेष अवसर पर ही पहनी जाती है। उनके लाख की चूड़ियाँ न पहनने का कारण है लाख की चूड़ियों का महंगा होना और कांच की चूड़ियों का ज़्यादा आकर्षक होना। यहाँ पे नए आपको लिखना है, नए पहनने का कारण बताना है, ठीक। तो ये हो गया आपका छठा प्रश्न। उम्मीद करता हूँ आज की वर्कशीट आपको अच्छी लगी होगी, बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।